नमस्कार। बालकों को पढ़ाने योग्य साहित्य संस्कृत भाषा में इतना है कि एक महाभारत को आप खोलेंगे तो उसमें से हज़ारों कहानियाँ मिल जाएंगी, रामायण में से भी हज़ारों कहानियाँ मिल जाएगी। लेकिन केवल कहानियों का ही ग्रंथ हो और उसमें आ, कहानी के रस के साथ साथ बोध भी प्राप्त होता हो, ज्ञान भी प्राप्त होता हो, पाठ भी मिलता हो, ऐसा अद्भुत ग्रंथ हो तो वो है पंचतंत्र। पंचतंत्र की रचना के विषय में भी एक बहुत रोचक कहानी है कि महिला रोप्य नाम के एक नगर का राजा था। उसके तीन पुत्र थे। तीनों इतने जड़ बुद्धि के थे और वो कितने गुरु उसको पढ़ा के चले गए, वो पढ़ते समय बैठते ही नहीं थे, गुरु की बात सुनते ही नहीं थे, गुरु की भी मजाक उड़ाते थे। और ऐसे करते करते वो युवान होने को आए, किशोर वय के हो गए, तरुण बन गए, तब तक वो जड़ बुद्धि ही रहे, माने कि पढ़ने में बिल्कुल रुचि नहीं है, कुछ नहीं पढ़ते थे। तो राजा चिंतित हो गए कि अब इस राजकुमारों का क्या किया जाए। सामान्य व्यक्ति यदि अनपढ़ रहे, पढ़ने में कमजोर रहे तो भी चल जाएगा, लेकिन जो भविष्य का राज्य का उत्तराधिकारी बनने वाला है, राजा बनने वाला है, वो निर्बुद्ध रहे, अनपढ़ रहे, गंवार रहे, वो कैसे चलेगा। इसीलिए उसने सब पंडितों को, विद्वानों को बुला के एक चैलेंज दी, एक आह्वान किया कि मेरे पुत्रों को पढ़ा पाए ऐसा कोई व्यक्ति है। तब पंडित विष्णु शर्मा नाम के एक पंडित ने ये बीड़ा उठाया कि मैं आपके राजकुमारों को छह महीने में जड़ से तेजस्वी और विद्वान बना दूंगा, जो मूर्ख हैं उसको मैं पंडित बना दूंगा। ऐसा उन्होंने आह्वान स्वीकार किया और उसने उपाय क्या किया तो पढ़ने बैठाया तीनों को। वो पढ़ने में तो रस था नहीं, उसने कहा कि चलो पढ़ना नहीं है, मैं आपको कहानी सुनाता हूँ। और कहानी कहते कहते पशुओं के, प्राणियों के जीवनों की कहानी कहते कहते, जंगल की कहानी कहते कहते, उस कहानी के अंदर उसने ऐसा बोध दे दिया, जैसे कोई कड़वी दवाई को शुगर कोटेड करके दी जाए, उसी तरह नीति के जो सूत्र हैं, धर्म के जो सूत्र हैं, अर्थ के जो सूत्र हैं, वो सारे सूत्र, पुरुषार्थ के जो सूत्र हैं, वो सारे सूत्र उन्होंने कहानी के जरिए इन तीनों तीनों राजकुमारों को दे दिए। और छह महीने में कहानी सुनते सुनते सच में वो जड़, मूर्ख, निर्बुद्ध ऐसे राजकुमार पंडित, समझदार और बुद्धिमान बन गए। तो ये पंचतंत्र की जो कहानियां हैं उसमें पांच तंत्र हैं, माने कि पांच चैप्टर हैं। तो पांचों चैप्टर में कथाएं अलग-अलग होती हैं और प्रत्येक तंत्र का एक हार्द होता है, एक उसका मेन बिंदु होता है बोध का। तो पहला है मित्र भेद।
दूसरा है मित्र प्राप्ति। आ, मित्र प्राप्ति पहला है, मित्र भेद दूसरा है। तो मित्र प्राप्ति में यदि अच्छे मित्र मिल जाएं तो कैसे अल्प शक्ति वाले लोग भी संगठित होके बड़ा महत्वपूर्ण कार्य सिद्ध कर सकते हैं, इस मतलब की बातें, कहानियां सुनाई गई हैं। दूसरा है मित्र हानि। तो यदि आप कच्चे कान के हो, माने कि कोई व्यक्ति ऐसा है कि दूसरों की बात सुन के उसके प्रभाव में आ जाता है, तो अच्छे मित्र को भी आप कैसे गंवा देते हो और उसके कारण आपको क्या हानि हो सकती है, इसका वर्णन किया गया है। तीसरा है संधि विग्रह। युद्ध में कब संधि करनी चाहिए, कब विग्रह करना चाहिए, इस इसका सारा सार इस तंत्र में सम्मिलित है। पात्र सारे वही हैं, पशु पक्षी जीव जंतु, लेकिन बात सारी मनुष्य को लागू हो ऐसी उसमें बताई गई है। चौथा तंत्र है लब्ध प्रणाश, उसमें भी ऐसी ही रोचक कहानियां हैं। और अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण तंत्र है अपरीक्षित कारकम, जिसकी बहुत सारी कहानियां बहुत लोकप्रिय भी हुई हैं कि आप बिना सोचे समझे कुछ करते हो तो उसका बुरा फल मिलता है, अच्छा फल नहीं मिलता है। तो आपको जो भी काम करे परीक्षित करना है, माने कि अच्छे से परीक्षा करके सोच समझ के काम करना है। तो बच्चों को बचपन से ही यदि पंचतंत्र की कहानी व्यवस्थित रूप से सुनाई गई तो उसके लिए कहा जाता है कि इंद्र भी उसको मात नहीं कर सकता, इतना बुद्धिमान बच्चा हो जाता है। तो पंचतंत्र केवल बच्चों के पढ़ने के लिए नहीं, बड़ों के लिए भी सबक देने वाली कहानी है, क्योंकि उसमें गृहस्थाश्रम का भी वर्णन है, गृहस्थाश्रम में गृहिणी का दायित्व क्या होता है उसका भी वर्णन है। कुछ कुछ कहानियां ऐसी हैं जो केवल और केवल बड़ों बच्चों पे या युवानों पे लागू होती हैं। तो ऐसी कहानियों को छोड़ के बाकी सब कहानियां बाल भोग्य हैं, बच्चों को पसंद आए ऐसी हैं। तो माता पिता जब भी पंचतंत्र पढ़े तब ये विवेकपूर्ण बच्चों को वो कहानी सुनाए कि ये कहानी बच्चों को आनंदित कर पाएगी या बच्चों को ये कहानी सुनाना अभी आवश्यक है या नहीं है। तो ये सारा वर्णन देखते हुए, ये सारी बातें बातों पर विचार करते हुए बच्चों को पंचतंत्र की कहानी सुनाइए। उसमें आने वाले सुभाषित, जो बीच बीच में सुभाषित आते हैं, वो भी बहुत बोधप्रद हैं। तो पंचतंत्र केवल पढ़ने के लिए नहीं है, केवल सुनने के लिए भी नहीं है, केवल बच्चों को बताने के लिए भी नहीं है, पंचतंत्र ग्रंथ जीवन में उतारने के लिए है। उसके सारे जो सबक हैं, वो उसके सारे जो संदेश हैं, वो आचरण के योग्य हैं। तो उसका आचरण करने का भी प्रयास करें। उसके आचरण से इतना लाभ प्राप्त होगा कि कोई भी निर्णय करने से पहले आप सोच समझ के निर्णय करेंगे तो अवश्य ही आपको कोई भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो आजकल तो मेडिकल साइंस में भी अपरीक्षित कारकम का प्रकरण आने लगा कि बिना सोचे समझे कुछ नहीं करना है। तो ये सारी कहानियाँ जो हर आयु के व्यक्ति को आनंदित करने वाली हैं, उस कहानियों का लाभ उठाएं और पंचतंत्र जैसा रत्न हमें प्राप्त हुआ है, इस बात का सौभाग्य मनाएं कि हम भारतीय हैं और पंचतंत्र और हितोपदेश जैसी कहानियों के स्वतंत्र ग्रंथ हमें प्राप्त हुए हैं। बालकों तक ये कहानी पहुंचाएं और बालकों को अन्य जो ऐसी आदतें हो गई हैं गैजेट्स की, उससे भी मुक्त करवाइए। खुद भी कहानियों का आनंद प्राप्त करें और बच्चों को भी ऐसी कहानियों का आनंद दिलवाएं। ऐसी शुभकामना के साथ नमस्ते।
आर्य जय आर्य जय आर्य जय आर्य।